तो कैसे हो दोस्तों यहाँ पर आप सभी का एको नई वीडियो में फेर से स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में आपर हम कंपेर करने वाले हैं मार्तश जुद्युकी बलीनो के डेल्टा विरेंट को हुंडा योरा के एस विरेंट के साथ में है इन दोने विरिंट की दोस्तों प्राइस को, इंजन स्पेसिफेकिशन को, फीचर्स को, सभी कुछ से दोस्तों कंपेर करेंगे और आपको डिटेल में आपर बताएंगे, किस विरिंट में आपको ज्यादा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, और कौन सी गड़ी दोस्तों हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं, तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम प्राइस की बात करें, तो बलीनो का डेल्टा विरिंट यहाँ आपको 7,33,000 रुपे की एक्स ओरुम प्राइस पर देखने को मिलता है, जो डिफ्रेंस दोस्तों आप आपको देखने को मिलेगा, वो दोनों ही गाड़ियों में आने वाले इंजन स्पेसिफिकेसन के बारे में, तो बलीनो के डेल्टा विरिंट में दोस्तों हैं, आप आपको 1.2 लिटर का डुवल जेट पेट्र इंजन देखने को मिलता है, जो की एक नई टेकनोलोजी है, मारत्वी सुजुक्की की 89BHP का और 113 नम का टॉर्क यहां पर आपको मिल जाता है, 22.3 केमपल का मैलेज इस पेटर इंजन में क्लेम किया जाता है, यह एंजन दोस्तों आपको मेनुवल और आटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमेशन में देखने को मिल जागा, और आपको डेल्टा विरिंट में भी मेनुवल आटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमेशन मिल जाते हैं, हालंकि यहां पर हम सिर्फ मेनुवल ट्रांसमेशन वाले विरिंट को ही कमपेर कर रहे हैं, वहीं बात करें हुंटा यह और आपको 1.2 लिटर का ही, 1200 CC का ही पेटर इंजन देखने को मिलेगा, 82 BHP की पावर यहां आपको power थोड़ी सी ज़दा देखने को मिलज़ेगी और mileage भी चोड़ी सी better देखने को मिलेगी बलीमों के साथ में और आके comparison में अब बात करते हैं दोस्तों मारूती बलीमों के Delta variant के exterior profile के बारे में बार से देखने में आपको Delta variant कैसा लगता है तो Chrome में दोस्ते हैं आप आपको front grill देखने को मिलेगी Projector Headlight से याप आपको मिल जाती है LED Taillight से आप आपको दी गई है Rear profile में Foglame दोस्तों आपको Delta variant में देखने को नहीं मिलेगे Body Color के Door Handle मिल जाते है Body Color के ORVM दिए गए और जो Turn Indicator है वो भी ORVM के उपर देखने को मिल जाएगा 15 इंच के wheels यहाप आपको मिलते हैं जिसके साथ के आपको Full Wheel Cover मिल जाएगे Yellow Wheel का option दोस्तों आपको इससे उपर वाले variant में देखने को मिल जाएगा तो बार्षे देखने में दोस्तों आपको बलीनों का Delta variant ठीक ठाक लगेगा यहाँ पर आपको सभी जरूरत की चीज़े देखने को मिल जाती है Interior की दोस्तों कर हम बात करें तो Dual Tone का Interior आपको देखने को मिलता है अब हम बात करते हैं दोस्तों Hyundai Aura के S variant की exterior profile के बारे में बार्षे दिखने में आपको Hyundai Aura का S variant के सा लगता है तो यहाँ पर आपको Halogen Hydrites देखने को मिलेगी जबकि आपको बलीनों में प्रोजेक्टर मिल रही थी यह दोस्तों एक difference है आपको देखने को मिलता है तो यह एक extra चीज यहाँ पर आपको देखने को मिलती है बोडी कलर के door handle यहाँ पर भी आपको दिए गए है बोडी कलर में ही दोस्तों आपको ORVM देखने को मिल जाते हैं क्योंकि जो Aura का S variant है यह 2nd variant है Turn Indicator दोस्तों आपको Fender के उपर देखने को मिलेंगे जबकि आपको Balino में ORVM के उपर ही Turn Indicator दिए गए थे जो कि एक premium लगता है बार से दिखने में यहाँ पर दोस्तों आपको 14-inch के wheels देखने को मिलेंगे जिसके साथ कि आपको full wheel cover मिल जाते हैं Balino में दोस्तों आपको 15-inch के wheels मिलते हैं एक इंच बड़ा टायर आपको Balino के डेल्टा विरेंट पर देखने को मिलता है यह difference है आपको देखने को मिलेगा लुक्स के मामने में दोस्तों Hyundai Euro का S विरेंट भी ठीक ठाक लगता है एक तरफ यहाँ आपको sedan कार मिलती है जबकि दूसरी तरफ यहाँ पर आपको premium hatchback देखने को मिल जाती है दोस्तों यहाँ पर आपकी choice है कि आप इन दोनोई कार में से कौन सी कार को choose करना चाते हैं तो अब दोस्तों यहाँ आपर हम बात करते हैं इन दोनोई विरेंट में आने वाले सबी features के बारे में सबसे परे दोस्तों हम बात करेंगे दोनोई विरेंट में आने वाले से भी common features के बारे में वो सबी features चोब कि आपको बलिनो के delta विरेंट में भी मिल जाते हैं और हुंडा यॉरा के S विरेंट में भी देखने को बिल्कुल बराबर मिलेंगे तो safety के लिए आपको dual front airbag दोनोई विरेंट में दिया गया है ABS और EBD का feature मिल जाता है reverse parking sensor आप आपको मिल जाते है high speed alert का feature मिल जाता है seat belt remander का feature दिया गया है central locking का आप आपको feature दिया गया है speed sensing auto door lock मिल जाते है और child safety lock का feature भी मिल जाता है comfort के लिए दोस्तों आपको इन दोनी विरेंट में AC दिया गया है लेकिन बलीनोम दोस्तों आपको automatic climate control AC मिलता है जबकि आपको औरा के अंदर manual AC दिया गया है tilt adjustable steering wheel का feature आप आपको दोनी मोडल में मिल जाएगा 12 world का power outlet का feature मिल जाएगा और USB charging port का feature भी मिल जाएगा front center में दोस्तों आपर आपको cup holder दिया गया है और 1 liter water holder का feature आपको सभी दरवाज़ों में देखने को मिलेगा front and rear power windows का feature भी आपको दोनी मोडल में मिल जाएगा electrically adjustable overview का feature दिया गया है और rear defover का feature यह आपको मिल जाता है तो यह सभी दोस्तों वो features हैं जो कि आपको बलीनो का delta model लेने पर भी मिलेंगे और Hyundai Aura का S model लेने पर भी मिलेंगे looks दोस्तों यह आपर different है features हैं आप आपको यह सभी same देखने को मिलते हैं multimedia system की दोस्तों कर हम बात करें तो बलीनो में दोस्तों आपको 7 इंच का touch screen music system देखने को मिल जाएगा जिसके साथ की आपको USB, OXO, Bluetooth की connectivity मिलेगी Android Auto और Apple CarPlay का feature मिल जाएगा steering mounted audio controls देखने को मिल जाएगे वहीं Hyundai Aura के S model में दोस्तों आपको 2DN का button वाला music system देखने को मिलेगा aftermarket दोस्तों आप इसके अंदर भी touch screen music system करवा सकते हैं USB, OXO, Bluetooth की connectivity मिलती है और steering mounted audio controls यहाँ पर भी आपको मिल जाते हैं तो अब दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनी विनिट में आने वाले unique features के बारे में तो सबसे पर बात करेंगा बलीनो के delta wind में ऐसे कौन से extra feature मिलते हैं जो कि आपको Hyundai Eora का S model लेने पर नहीं मिलते हैं तो बलीनो का delta model लेने पर दोस्तों आपको automatic climate control AC मिल जाता है electrically foldable ORVM का feature मिल जाता है adjustable का feature दोस्तों आपको दोनी model में same दिया गया है 7 inch का touch screen music system याप आपको मिल जाता है जो कि आप aura का अंदर भी aftermarket fit करवा सकते हैं बात करें Hyundai Eora के S model में आने वाले extra features की तो Hyundai Eora के S model में दोस्तों आपको rear AC wind का feature मिल जाता है जो कि बलीनों में नहीं मिलता है और aftermarket भी दोस्तों आप ये feature नहीं लगवा सकते हैं height adjustable driver seat का feature ये आप आपको दिया गया है rear center में दोस्तों आपको armrest का feature मिल जाता है with cup holder LED daytime running lights ये आप आपको मिल जाती है projector fog lamp दोस्तों आप आपको मिल जाते हैं और adjustable rear seat के headrest ये आपको मिल जाते हैं तो ये से भी extra features दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे Hyundai Eora के S model में तो दोस्तों बलीनों में ज्यादा पैसे खर्च करने के बाद भी आपको ज्यादा features extra देखने को नहीं मिलते हैं सिर्फ हैं आपको touch screen music system मिल जाता है जो कि आप Hyundai Eora के S model में aftermarket भी install करवा सकते हैं उसका लावा दोस्तों आपको ज्यादा features तो Hyundai Eora के S model में ही मिलते हैं उसी के साथ में आपको इस गड़ी की 40,000 रुपे extra room price भी कम देखने को मिलती है तो अगर दोस्तों आप इस price range के अंदर एक value for money car खरीदना चाते हैं तो definitely दोस्तों आपर आप Hyundai Eora की S variant की तरफ जा सकते हैं जो की value for money भी है और उसी के साथ में आपको एक sedan car का feel भी देखने को मिल जाएगा तो ये ता दोस्तों इन दोने ही गड़ीयों के variant comparison वीडियो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए है तो वीडियो को लाइक करें और हमारी यूडियो चनल को भी subscribe करें इसी तरह के वीडियो देखने के लिए और हमें इस्टाग्राम पर भी जरूर से follow कर लें